जय Maakali मित्रों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने S M bhakti gyaan channel में। मित्रों, बहुत से भक्तों के मन में यह प्रश्न आता है कि उन्हें माँ काली के किस रूप की पूजा घर में करनी चाहिए। तो इसी प्रश्न का उत्तर देने के लिए मैंने यह वीडियो बनाई है। वैसे तो माँ काली का हर रूप अपने आप में सर्वशक्तिमान है। मित्रों, माँ काली की पूजा मुख्यतः दो रूपों में ज़्यादा की जाती है। पहला है शक्ति रूप में, वहीं दूसरा है सौम्य रूप में। यदि आप माँ काली के रुद्र रूप अर्थात उनके शक्ति रूप की पूजा करते हैं तो आपको निसंदेह माता रानी की कृपा जल्दी ही प्राप्त हो जाती है। लेकिन वहीं माता रानी भक्त के पूजा में गलती होने पर उसे दंड भी तुरंत ही दे देती हैं। माँ काली के शक्ति रूप की साधना करना बहुत ही कठिन होता है। लेकिन वहीं यदि कोई भक्त माँ काली को अपनी माँ की तरह मानकर उनके सौम्य रूप की पूजा करता है तो माँ काली भक्त की इस प्रकार की पूजा से भी जल्दी ही प्रसन्न हो जाती हैं और पूजा में होने वाली गलती के लिए भक्त को कोई दंड भी नहीं देती हैं। मित्रों, घरों में हमेशा माँ काली के सौम्य रूप की पूजा ही करनी चाहिए। अगर आपको ये धार्मिक जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।